कई बार है ना हम फैंसी खाना खाने के बाद थक जाते हैं, हमें लगता है कि कुछ अच्छा सा सिंपल वाला हमें खाना मिल जाए, कुछ तीखा हो, चटपटा हो, ऐसा खाना मिल जाए, देसी खाना तो बढ़िया लगता है। तो आज मैं आपके सामने लहसुन की चटनी और भाखरी लेके आई हूँ। और ये भाखरी और लहसुन की चटनी गुजरात में बहुत फेमस है, सबके घर में सिंपल सा ये बनता ही है। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ पे मैंने दो कप लिए है भाखरी का आटा और ये आटा है रोटी से थोड़ा सा दरदरा होता है ये आटा, ये स्पेशल भाखरी का आटा है। तो दो कप यहाँ पे लिया है। उसके बाद तीन बड़े चम्मच यहाँ पे तेल डालेंगे। तेल यानी कि यहाँ पे मोइन ज़्यादा डालना होता है जिससे भाखरी अच्छी बनती है। आधे चम्मच यहाँ पे नमक डाला है, आप स्वाद के अनुसार भी नमक डाल सकते हो, कम ज़्यादा। उसके बाद हम इन सबको मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हम इस तरह से मुट्ठी में आटा लेंगे तो ये इकट्ठा हो जाएगा। इसका मतलब है कि इसका मोइन परफेक्ट है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम आटे को गूंथ लेंगे। यहाँ पे हमें आटा जो है रोटी या पराठे जैसा नहीं गूंथना है, यहाँ पे हमें थोड़ा इसे कठिन गूंथना है। तो हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इस आटे को तैयार कर लेंगे। ये आटा जितना कठिन होगा उतनी ही आपकी भाखरी एकदम कड़क बनेगी और कड़क भाखरी खाने का एक अलग ही मज़ा होता है। इसे आप चाय के साथ खा सकते हो, लहसुन की चटनी के साथ खा सकते हो या कोई भी सब्जी के साथ आप इसे खा सकते हो। तो यहाँ पे हमारा आटा रेडी है, आप देख सकते हो इस तरह सा हमें कठिन आटा गूंथना है। उसके बाद हम इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। उसके बाद हम इस आटे में से छोटे-छोटे पेड़े तैयार कर लेंगे। अब हम भाखरी को बेल देंगे। बेलते टाइम आपको ध्यान रखना है कि हम जैसे जैसे इस भाखरी को बेलेंगे कई बार इसके जो किनारे होते हैं उसमें क्रैक आ जाती है, क्योंकि ये दरदरा आटा है और ये थोड़ा कठिन भी होता है। तो हम जब भी बेलेंगे तब हमारे जो भाखरी के किनारे होंगे उसमें क्रैक आ जाएगी। तो आपको क्रैक आ जाए तो क्रैक को मिला के जाना है और इस भाखरी को बेल बेलते जाना है। इस तरह से हमें भाखरी को बेलना है। भाखरी हमें यहाँ पे थोड़ी सी मोटी बेलनी है, रोटी जैसे पतली नहीं बेलनी है। भाखरी इस तरह से बेली जाती है। इसके बाद यहाँ पे मैंने मिट्टी का तवा लिया है, उससे पहले से गर्म कर लिया है। उसमें हम भाखरी को सेक लेंगे। यहाँ पे हमें मीडियम आंच पे ही भाखरी को सेकना है। एक साइड थोड़ा सा ये सिक जाए तो उसे दूसरी साइड पलट लेंगे और दूसरी साइड थोड़ा सा ये पक जाए तब हम इसे तवे से निकाल के डायरेक्ट चूल्हे पे सेक लेंगे। मीडियम आंच पे हम इसे सेकेंगे। ये भाखरी थोड़ी सी फूलेगी।
इस तरह से दोनों साइड से हम भाखरी को सेक लेंगे और ये भाखरी हमारी सीख चुकी है। ये भाखरी एकदम कड़क बनती है। अब हम गरम गरम भाखरी के ऊपर घी लगा लेंगे। घी लगाने के बाद ये भाखरी बहुत ही अच्छी लगती है। आप इसे सुबह चाय के साथ भी खा सकते हैं, सब्जी के साथ भी ये अच्छी लगती है। तो ज़रूर इस तरह से ट्राई करना भाखरी। अब हम बनाते हैं लहसुन की चटनी। चटनी के लिए यहाँ पे मैंने आधा कप छिला हुआ लहसुन लिया है। लहसुन को हम बारीक बारीक कूट लेंगे, पेस्ट बना लेंगे लहसुन की। यहाँ पे मैंने जीरा डाला है, ये भुना हुआ जीरा नहीं है, कच्चा जीरा है। तो एक बड़ी चम्मच यहाँ पे जीरा डाला है। जीरा को भी हम लहसुन के साथ में कूट लेंगे। इस चटनी में जो जीरा है उसका टेस्ट चटनी में बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। उसके बाद यहाँ पे आधी छोटी चम्मच नमक डाला है और नमक को भी हम चटनी में मिला लेंगे लहसुन के साथ। नमक आप स्वाद के अनुसार भी डाल सकते हो, ज़्यादा कम। नमक मिला लें, उसके बाद यहाँ पे गुड़ डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा कप गुड़ लिया है। गुड़ की क्वांटिटी आपको ज़्यादा ही रखनी है, जिससे क्या होगा कि ये तीखास और जो मिठास है उसका बैलेंस रहेगा। गुड़ को भी हम कूट लेंगे लहसुन के साथ अच्छी तरह से। इसमें पानी हमें कुछ भी ऐड नहीं करना है। गुड़ और लहसुन सबको हम अच्छी तरह से कूट लेंगे तो एक बहुत ही चिकना वाला ये पेस्ट तैयार हो जाएगा। जब गुड़ अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाए लहसुन में, उसके बाद हम एक बड़ा चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर आप इससे थोड़ा कम भी कर सकते हो, थोड़ा ज़्यादा भी कर सकते हो। अगर आप ज़्यादा तीखा खा रहे हो तो आप थोड़ा ज़्यादा इसमें ऐड कर सकते हो। अच्छी तरह से हम इसे मिला लेंगे तो हमारी ये लहसुन की चटनी है बिल्कुल खाने के लिए रेडी है। ज़रूर इस तरह से आप ट्राई करना। इस लहसुन की चटनी को आप एक कांच की बर्नी में भर के रख दीजिए। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।